सबसे बड़ा धोखे वाज कौन है? मैया, सब लोग बताएंगे सबसे बड़ा धोखे वाज कौन है? यह मैया बताएंगे पीली मैया पीछे वाली मैया बताओ लाल मैया ओ मेरी माँ सो रही हो सो नामत मेरी माँ बैसे यहां से आप दिख कम रहे हैं पर ध्यान से सुनिएगा ये बताईए सबसे बड़ा धोखे बाज कौन है आपको सबसे बड़ा धोखा कौन देता है जल्दी बताओ मेरी मा इतना समय कहा है ये मैया बताएंगी सफेद मैया सफेद साड़ी मैं हाँ बता मेरी मा सबसे ज़्यादा धोखा कौन देता है आप्सन दे रहा हूँ अच्छा फिर बताना सबसे ज़्यादा धोखा हमें कौन देता है पहला पती पतनी पती पतनी एक ही करते हैं पती पतनी या बेटा या संसार के लोग या फिर ये शरीर सबसे बड़ा धोखे वाज कौन है जोर से हम सब का सरीर हम सब को धोखा देता है कैसे कुछ दिन होने दो थोड़ा बुढ़ा पाने दो आपकी आँख आपका साथ छोड़ देगे थोड़ा और उमर होने दो आपका घुटना आपकी कमर, आपकी किड़नी, आपका लीवर, आपका साथ देना छोड़ देगा यहां तक की पेट में जो जठ रागनी है, जो पचाने की ताकत है वह पाचन सकती भी कम पढ़ जाएगी, अब कम पचेगा आपका सरीर आपको धोखा देता है सबसे बड़ा धोखेवाज है, शरीर, और सरीर से भी बड़ा धोखेवाज है, मन सारी जिन्दगी आपको धोखे में रखता है, मन इसलिए शरीर और मन के धोखे में ना आओ, यह सरीर आपका है क्या? बोलो यह शरीर आपका है क्या? यदि आपका है तो ले जाना साथ में यहीं जला देंगे लोग यह सरीर आपका नहीं है यदि आपका होता तो आप इसे साथ ले जाते लेकन आप इसे छोड़ देते सोचो कि यह सरीर जब अपना नहीं हो सका तो शरीर से संबंध रखने वाले लोग अपने हो जाएंगे बोलो जूटे संसार में जीते रहे जूटी उम्मीदों में जीते रहे सच तक कभी पहुँचे ही नहीं सच्चाई ये है कि ये जिन्दगी किराय की है ये शरीर किराय का है और एक दिन आपको किराय की जोपड़ी खाली करनी पड़ेगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिन महूरत के उठाली जाएगी धन सिकंदर का पड़ा सब रहे गया मरते दम लुकमा ने भी ये कहे गया ये घड़ी हर गिज नटाली जाएगी ये घड़ी हर गिज नटाली जाएगी जब तेरी तोली निकाली जाएगी एमन मुसाफिर निकलना पड़ेगा ये काया कुटी घर खाली करना पड़ेगा भाड़े के को आटर को क्या तू समहा ले ये शरीर जो है न आपका ये किराय का मकान है भाड़े का है और एक दिन आपकी सास आपके ससोर आपके दादा पर दादा बताओ शरीर लेकर गए की छोड़कर गए जोर से भाड़े के को आटर को क्या तू समहा ले जिस दिन तेरे घर का मालिक निकाले आएगा नोटिस जमानत न होगी गर तेरे पल्लू अमानत न होगी वो करे कैद तुझे जाना पड़ेगा काया कुटी घर खाली करना पड़ेगा यह सरीर किरायका है यह संसार के लोग सब किरायदार है और एक दिन यह सरीर यहीं छूटेगा तो सरीर से रिस्ता रखने वाले लोग भी यहीं रह जाएंगे आगे की आत्रा अकेले आपको करनी है अब आप देख लो की आगे ले जाने के लिए पुन्य की घठरी बांधोगे यह पाप की यह जिन्दगी एक किराय का घर है जिन्दगी एक आप मैसे कितनों की जिन्दगी किराय की है जिनकी है वो हाथ उठाएं मैं यह आप किराय की हो यह शरीर आपका किराय का है और यह शरीर आपको एक दिन यही जोड़ना पड़ेगा